Hello guys, this is Vijay Kumar Rathod, welcome to my channel. अगर ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe this channel. आपको YouTube पे जाना है। YouTube पे जाने के बाद सर्च ऑप्शन में RATHOD SOFTWARE सर्च करना है। उसके बाद यहाँ पर सब्सक्राइब पर क्लिक करना है। सब्सक्राइब पर क्लिक करने के बाद बेल आइकॉन पर क्लिक करना है। उसके बाद ऑल पर क्लिक करना है। इससे आपको जितने भी वीडियोस अपलोड होंगे उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इस वीडियो में हम आज देखेंगे Microsoft Teams के अंदर जो डेटा कंजप्शन ज़्यादा हो रहा है वो किस तरह से हम लिमिटेड कर सकते हैं। मुझे बहुत सारी क्वेरीज आई, पर्सनली मुझे व्हाट्सएप पे भी बहुत सारे मैसेजेस आए कि जो Microsoft Teams है वो डेटा बहुत ही ज़्यादा खाता है। सो उसका हम यहाँ पर सॉल्यूशन लेके आए हैं। So stay tune till the end, क्योंकि अगर कोई भी स्टेप छूट गया उसकी वजह से आप जो सेटिंग है वो प्रॉपर नहीं कर पाएंगे। So let's dive into the video. सबसे पहले आपको यहाँ पर Microsoft Teams जो है वो इंस्टॉल करना रहेगा। इंस्टॉल करने के बाद आपको जो दिया गया यूज़र आईडी और पासवर्ड है उससे आपको यहाँ पर लॉगिन करना रहेगा। उसके लिए ऑलरेडी मैंने यहाँ पर जो वीडियो है वो अपलोड किया है, you can access that particular video. यहाँ पर आई बटन पर क्लिक करने के बाद आपको उसकी पूरी डिटेल्स मिल जाएगी और आप ये वीडियो देख पाएंगे। सो मैं डायरेक्ट अभी सेटिंग्स के लिए जाऊंगा। यहाँ पर जो आपका ईमेल लॉगिन है, Microsoft Teams का आईडी लॉगिन करने के बाद आपको इस तरह से जो लेआउट है वो एक्सेस करने को मिलेगा। मैं यहाँ पर धन्यवाद ज्ञापित करना चाहूँगा Shri S V Patil sir, principal J N V Gir Somnath, कि जिन्होंने मुझे परमिशन दी ये वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए। धन्यवाद सर।
हम यहाँ पर आईडी पर क्लिक करेंगे। आईडी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेटिंग्स ऑप्शन है, सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, उसमें से आपको सिलेक्ट करना है fourth number option data and storage. Data and storage पर क्लिक करने के बाद बहुत सारे डिटेल्स आपको एक्सेस करने को मिल रही है। यहाँ पर जो मेन पर्टिकुलर ऑप्शन है वीडियो कॉल्स, उसके अंदर ऑप्शन है रिड्यूस डेटा यूसेज, उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद ऑलवेज पर क्लिक करना है और बैक कर देना है। इससे क्या होगा कि जो वीडियो कॉल्स के दरमियान आपका जो नेट है वो सबसे ज़्यादा कंज्यूम होता है, उसको यहाँ पर रिड्यूस करने के लिए हम ये सेटिंग को इनेबल करेंगे। नेक्स्ट मीडिया है। मीडिया में भी हम बहुत सारे ऑप्शंस एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर जो आपका मीडिया है उसके अलग-अलग ऑप्शंस एक्सेस करने को मिल रहे हैं, जैसे कि automatic, send high resolution images except on poor network, always send full size, original images with no compression, always send in high resolution, optimize images for high resolution, always send low resolution, send smaller images for faster uploads. तो हम यहाँ पर लास्ट ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे और बैक करेंगे। ये दो ऑप्शन सेट करने के बाद आपका जो डेटा कंजप्शन है वो कम हो जाएगा पहले के मुकाबले। आई होप ये वीडियो आपको यूज़फुल रहेगा एम एस टीम्स यूज़ करते वक्त फास्टर एक्सेस के लिए। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरीज हैं please do comment in the comment section. मैं मेरा कॉलिंग और व्हाट्सएप नंबर भी यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ। अगर आपको मेजर टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ रहा है तो आप मुझे इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं। We will try to resolve your problems. और मैं यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट करके हमें उसके बारे में भी बताइए, जिससे हमें हमारे जो वीडियोस हैं उसको इम्प्रूव करने का और अच्छा मौका मिलेगा और हम बेहतर तरीके से आपको हेल्प कर पाएंगे। Please subscribe my channel, like, comment and share. Thank you very much.
For more technical videos, please click on subscribe button and do not forget to press the bell icon for notifications of new videos.